पान सिंग तोमर का दर्द इर्फान में पान सिंग तोमर पर बने हमारे पिछले विडियो की दर्शकों ने बहुत सराहना की इसके लिए आप सब का हम तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं इस कहानी पर दर्शकों से मिली प्रतिक्रिया में पान सिंग तोमर के प्रती, सहनुभूती और बेहत सम्मान नजर आया जो शायद पान सिंग के प्रती इलाके के लोगों में हमदर्दी की वज़ा से था लेकिन ज्यादतर दर्शकों ने ये सवाल भी उठाए कि क्या पान सिंग तोमर को बचाया जा सकता था क्या डाकू बनने से पहले पान सिंग के साथ नयाय किया जा सकता था ऐसे क्या हालात रहे कि पान सिंग तोमर को बीहड का रास्ता चुनना पड़ा क्योंपुलिस और प्रशासन पान सिंग तोमर को समाज की मुख्यधारा में नहीं ला पाए पान सिंग तोमर एक सैनिक था जिसने देश की रक्षा के लिए बंदूक उठाई और एटलेटिक्स जैसे खेल में कई पदक भी जीते लेकिन हालात ऐसे बने की देशवासियों की रक्षा करने के लिए उठी बंदूक निर्दोश लोगों की जान लेने लगी हमने भी पान सिंग तोमर के बारे में और घोजबीन की और ये पता किया कि अगर उसके साथ न्याय किया जाता तो वो बीहड में कूद कर एक बागी बनने की बनीजबन एक अच्छा नागरिक बन सकता था डाकू मलखान सिंग की तरह कई दस्यू चंबल में सक्री रहे उनमें से कुछ आज भी अपने कामों के लिए जाने जाते है जिन भागियों ने अंग्रेजी हकूमत के दौरान बंदूग उठाई थी उन्हें जनता का भरपूर सहयोग और प्यार मिलता रहा अंग्रेजी हकूमत के जाने के बाद सामाजिक शोशण के शिकार लोगों ने बीहड का रास्ता चुना मगर इसमें आने वाले समय में बहुत कुछ हो सकता था दस्यू सर्तार मलखान सिंग और बैंडिट क्वीन फूलन देवी इसके बड़े उधारण है बाद अब डाकू पान सिंग तोमर की बच्पन से फौजी बनने का सपना देखने वाला पान सिंग कब और कैसे पीहड का आतंक बन गया इसकी अलग ही कहानी है पान सिंग तोमर की जिंदगी पूरी तरह से फिल्मी थी और उसकी जिंदगी पर एक अवोर्ड विनिंग बॉलिवड फिल्म भी बन चुकी है जिसमें अभिनेता इरफान खान ने पान सिंग तोमर के किरदार को जिंदा कर दिया मुरेना मुख्याले से करीब 55 किलोमीटर दूर भीडोसा गाउ में एक जन्वरी 1932 को पान सिंग का जन्म हुआ सीधा साधा परिवार खेती बाड़ी कर अपनी गुजर बसर करता था गाउ में करीब करीब हर घर में एक फोजी था इसलिए लड़कपन में बालक पान सिंग की नन्ही आखों में सेना की वर्दी चप चुकी थी पान सिंग ने घरवालों को साफ साफ कह दिया था कि बनूंगा तो फोजी ही और कोई काम मुझे नहीं करना जवानी की दहलीज पर कदम रखने के साथ ही पान सिंग अपने सपने को सच करने में जुट गया चौधी कक्षा फेल पान सिंग सिपाही बन गया उसकी फोजी बनने की कहानी किसी इंस्पाइरिंग स्टोरी से कम नहीं फौजी बनने के लिए पान सिंग ने खुब पसीना बहाया सूरज निकलने से पहले वो कई किलोमेटर नाप चुका होता कई महीनों की मेहनत के बाद 6 फीट लंबे पान सिंग तोमर का सपना साकार हुआ और वो सिबाही बन गया उसकी पहली पोस्टिंग उत्तराखन के रोड़की में हुई जहां वो सूबेदार बना सेना में जाने के बाद भी दोड़ना उसका जुनून बना रहा जब भी वो अपने साथियों के साथ दोड़ता तो अववल आता अफसरों ने उसके इस हुनर को पहचान लिया था उन्होंने पान सिंग तोमर को लंबी दोड़ के लिए तयार किया 1950 और 1960 के दशक में पान सिंग साथ बार राष्टिय स्टेपल चेज का चांपियन बना 1952 के एशियाई खेलों में उसने भारत की अगवाई की पान सिंग तोमर ने 3000 मीटर की दोड़ 9 मिनट 2 सेकेंड में पूरी की ये ऐसा रेकॉर्ड था जिसे दूसरे आथलीटों को तोड़ने में 15 साल लग गए शांदार करियर के बाद 1972 में पान सिंग तोमर ने सेना से रेटायर्मेंट ले लिया सेना से रेटायर होने के बाद पान सिंग सुकून की जिन्दगी जीने के लिए फिर से अपने गाउ भीडो सा आ गया और फिर खेती बाड़ी और गाउं की मिट्टी में रच बस गया लेकिन तकदीर में कुछ और ही लिखा था गाउं की मिट्टी लाल होने वाली थी जाने के लिए पांच सिंग तोमर अफसरों के सामने कई बार गड़ गड़ाया, फौजी होने की दोहाई दी, दौड में जीते मेडल दिखाए, वो कलेक्टर के पास भी फर्यार लेकर गया, लेकिन घरवाले बताते हैं कि कलेक्टर ने उसके मेडल जमीन पर फेग दिये, प्रतह शेत्र के सबसे कुख्यात डकैतों में से एक के उत्थान और पतन का कारण बनी, चंबल घाटी के जानलेवा बिहडों में पांच सिंग तोमर की यात्रा अन्याय के इतिहास से शुरू हुई, भीडोसा में जन्मा वो एक सैनिक और प्रतिभाशाली आथलीट था, ज अपने जमीन विवाद के लिए न्याय माँगने के बावजूद उनकी गोहार अनसुनी कर दी गई, हताशा और बदले की भावना से प्रेरत पांच सिंग तोमर ने अपराद का जीवन अपना लिया, दकैतों का एक गिरोह बना कर उसने चंबल शेत्र को आतंकित करते हुए दकैती और अपरण का सिलसिला शुरू कर दिया, सरकार की कथित असमवेदन शीलता और सहियो की कमी ने उसे अपराद के रास्ते पर और धकेल दिया, फिल्म निर्माता तिगमांचु धूलिया ने पांच सिंग तोमर में एक सम्मोह कहानी देखी, जिसे जनता को बताया जा जानकारी सामने आई, जिससे पांच सिंग तोमर के जीवन और प्रेणाओं के बारे में गहरी जानकारी मिली। की किमवदंती बढ़ती गई, ये सवाल उठाया गया कि क्या उन्हें डाकू के जीवन से बचाया जा सकता था? क्या मुक्ती के लिए कोई वैकल्पिक रास्ते थे? ये विडियो उन सम्भावनाओं की पड़ताल करता है, जिन्होंने इतिहास की दिशाप बदल दी होगी. काई लोगों द्वारा जेली गई क्रूर वास्तविक्ताओं की दुखत याद दिलाती है. इस विडियो के माध्यम से हम बान सिंग दोमर के जीवन के अनकहे पहलूं पर प्रकाश डालने और इस रहस्य में व्यक्ती के लिए एक स्थाई विरासत बनाने की उम्मीद करते है ऐसी ही रियल और इंट्रेस्टिंग स्थोरीज के लिए देखते रहें. रियल स्थोरीज व्लॉग्स, लाइब, शेर और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूले.